प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज से दो दिन के गुजरात दौरे पर रहेंगे। वो सूरत और भावनगर में कई परियोजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण करेंगे। अहमदाबाद में राष्ट्रीय खेलों के शुभारंभ के साथ नवरात्रि महोत्सव में भी शामिल होंगे। जम्मू कश्मीर के उधमपुर में आठ घंटे के भीतर दो बसों में धमाके हुए। बीती रात एक पेट्रोल पंप पर खड़ी एक खाली बस में पहला विस्फोट हुआ, जिसमें दो लोग घायल हो गए। वहीं आज सुबह उधमपुर बस अड्डे में खड़ी एक और बस में जोरदार विस्फोट हुआ, जिसमें किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है। हालाँकि विस्फोट में पास खड़े अन्य वाहन भी क्षतिग्रस्त हो गए। महिला एशिया कप क्रिकेट टी ट्वेंटी 2022 का एक अक्टूबर से आगाज हो रहा है। यह टूर्नामेंट बांग्लादेश की मेजबानी में खेला जाएगा। इस टूर्नामेंट का पहला मैच बांग्लादेश महिला टीम थाईलैंड महिला टीम के बीच एक अक्टूबर को खेला जाएगा। दूसरे मुकाबले में भारतीय महिला टीम अपने पड़ोसी देश श्रीलंका महिला टीम से भिड़ेगी। इस टूर्नामेंट का सबसे बड़ा हाईवोल्टेज वाला मुकाबला 7 अक्टूबर को भारतीय महिला टीम पाकिस्तान महिला टीम के बीच खेला जाएगा। वरिष्ठ अधिवक्ता आर वेंकटरमणी को तीन साल के लिए भारत का नया अटॉर्नी जनरल बनाया गया। वेंकटरमणी नए अटॉर्नी जनरल के रूप में के के वेणुगोपाल की जगह लेंगे। मौजूदा अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल का कार्यकाल 30 सितंबर को समाप्त हो रहा है। उत्तर प्रदेश पुलिस में कुशल खिलाड़ियों की भर्ती के अंतर्गत आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर भर्ती के लिए अधिसूचना उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड ने जारी कर दी है। बोर्ड द्वारा जारी अधिसूचना के मुताबिक विभिन्न खेलों, विधाओं में 335 पुरुष और एक सौ निन्यानवे महिला समेत कुल 534 कुशल खिलाड़ियों की भर्ती की जानी है। कांग्रेस की वरिष्ठ नेता और राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली अध्यक्ष जयंती पटनायक का निधन हो गया। वह नब्बे वर्ष की थीं। चार बार सांसद रहीं और ओडिशा के दिवंगत मुख्यमंत्री जेबी पटनायक की पत्नी जयंती पटनायक काफी समय से बीमार चल रही थी। व्हाट्सएप में कई खतरनाक बग आ गए हैं। भारतीय cyber agency Indian computer emergency response team I N C E R T I N ने इस बारे में अलर्ट जारी किया है। बग्स के जरिए साइबर हमलावर दूर से ही मालवेयर इंस्टॉल कर सकते हैं। वीडियो कॉल के जरिए या यूजर्स को वीडियो फाइल भेजकर मालवेयर इंस्टॉल किया जा सकता है। इससे यूजर्स का डाटा भी लीक हो सकता है और व्हाट्सएप यूजर्स को नवीनतम सुरक्षा अपडेट इंस्टॉल करने की सलाह दी है। उत्तर प्रदेश के कानपुर के एक कोचिंग सेंटर में आज आग लगने से हड़कंप मच गया। यह हादसा ग्लोबल एकेडमी कोचिंग सेंटर में हुआ है। शहर के बर्रा के सचान चौराहे पर यह कोचिंग सेंटर चल रहा था। मौके पर मौजूद लोगों ने आग लगने की सूचना दमकल विभाग को तत्काल दी। सूचना मिलते ही दमकल की कई गाड़ियाँ मौके पर पहुँची हैं और आग बुझाने के प्रयास किए जा रहे हैं। कोचिंग में फंसे तीन बच्चों को बाहर निकाल दिया गया है। आज लखनऊ में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अधिवेशन में उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव को लगातार फिर से पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष चुन लिया गया। रेडमी अपने पैड का नया वर्जन अगले महीने की शुरुआत में लॉन्च करेगी। शाओमी अपने अपकमिंग ग्लोबल इवेंट में यह पैड पेश करेगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस पैड को Xiaomi 12T और Xiaomi 12T Pro के साथ लॉन्च किया जाएगा।
यह टैबलेट बैटरी और फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट कर सकता है। जानकारी के अनुसार कंपनी इस टैबलेट का 5G वर्जन भी लॉन्च कर सकती है। रेडमी पैड के फ्रंट और बैक में सिंगल कैमरा मिलेगा। दोनों ही कैमरे 8 एमपी के हो सकते हैं। रेडमी के पहले टैबलेट की कीमत 250 यूरो लगभग उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचानवे रुपये हो सकती है।